Hey everyone, I am CA Yash Khandelwal and I welcome you to my YouTube channel. Guys, आज हम मिले हैं CA-Final Audit के कुछ लास्ट मिनट टिप्स के बारे में बात करने, कुछ लास्ट मिनट स्ट्रेटेजीज जो आप फॉलो कर सकते हो जिससे आप अपना ऑडिट पेपर अच्छे से क्लियर कर पाओ। सबसे पहली बात, आपके जो स्कोरिंग पार्ट्स है उसको अपनी स्ट्रेंथ बनाओ, जैसे कि प्रोफेशनल एथिक्स, वो बहुत ही स्कोरिंग पार्ट है, उसको अच्छे से पढ़ लो, अच्छे से क्वेश्चंस भी देख लेना एंड क्लॉज नंबर याद कर लो। भैया उसमें बहुत सारी ट्रिक्स होती है जिससे अपन क्लॉज नंबर याद कर सकते हैं, बहुत सारी मार्केट में अवेलेबल होगी, बहुत टीचर्स पढ़ाते हैं, तो आप देखना उनकी कोई भी ट्रिक पकड़ के क्लॉज नंबर याद कर लेना, क्योंकि क्लॉज नंबर लिखने से उसमें मार्क्स मिलते हैं एंड वो 20 मार्क्स जो है वो आपके लिए बहुत स्कोरिंग हो सकते हैं। First point. Second point, MCQ solve करने में बहुत टाइम वेस्ट मत करना प्रिपरेशन टाइम पे, क्योंकि आपने अगर 100% कवरेज कर लिया तो एमसीक्यूज आपको बन ही जाएंगे। एंड ऑडिट में क्या होता है, काफ़ी एमसीक्यू सब्जेक्टिव होते हैं, ऑब्जेक्टिव नहीं होते। सब्जेक्टिव कैसे सर? उसमें आपको वहां पे पढ़ के डिसाइड करना पड़ता है, तो वहां पे आपको कॉन्सेप्ट अप्लाई करना पड़ेगा। बहुत कम एमसीक्यूज ऐसा डायरेक्टली पूछते हैं आपसे कुछ चीज़ें, वो एमसीक्यूज भी आते हैं डायरेक्टली पूछने वाले, बट काफ़ी एमसीक्यूज उसमें सब्जेक्टिव होते हैं जो कि आपको उसमें कंसेप्ट अप्लाई करना पड़ेगा एंड वैसे ही आंसर करना पड़ेगा। थर्ड चीज़, ट्राई कीजिए कि अपना 100% कवरेज कवर कर लें प्लीज़, क्योंकि ना 100% कवरेज होगा तो ही आप अच्छे से ऑडिट में लिख पाएंगे। ऑडिट भाई वैसे ही बहुत जेनरिक पेपर आता है, बहुत जेनरिक आता है, तो आपको चीज़ें, आपका पूरा नॉलेज अप्लाई करना पड़ता है वहाँ पे। Sir generic paper as in, देखो बेटा उन लोग ऐसा क्वेश्चन पूछते हैं आपको ऐसा लगता है ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं है, या फिर इसमें क्या आंसर करूँ, एकदम जेनरिक पेपर रहता है, जनरल, एकदम जनरल, not very specific. ये चीज़ वो ऑडिट में हमेशा करते हैं। और मैं 100% कवरेज पे इतना फोकस क्यों कर रहा हूँ, इतना स्ट्रेस क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि ना क्या करते हैं वो, जब उनको पेपर डिफिकल्ट करना होता है तो पीछे के जो चैप्टर्स है, पीछे के चैप्टर्स कौन से सर, स्पेशल एंटिटीज वाले ऑडिट और audit of different entities, various entities, और जो टैक्स ऑडिट वाला चैप्टर है, ऐसे जो छोटे छोटे चैप्टर्स हैं उनको वो ट्राई करते हैं कि डालें। क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं, एसेस कर लिए, प्रोफेशनल एथिक्स कर लिए, कंपनी ऑडिट कर ली, स्टार्टिंग चैप्टर्स कर लिए, जब पीछे तक आते हैं तब उनका दम खत्म हो जाता है, ठीक है, तब उनका टाइम भी खत्म हो जाता है, उनका ऐसा लगता है भाई बहुत हो गया अब, ठीक है, इसको ऊपर ऊपर से देख लेते हैं। और वहीं पे एग्जामिनर खेलता है आपके साथ। क्या करता है एग्जामिनर, वही वाले पॉइंट्स डालता है उसमें, पीछे के चैप्टर्स के एमसीक्यूज में पूछता है बहुत बार। तो प्लीज ट्राई करो कि आप 100% कवरेज करने का ट्राई करना, ठीक है। थर्ड पॉइंट। फोर्थ पॉइंट, आपको ना पेपर सॉल्व करना है जो वो 100 मार्क्स का करना है। सर क्या आप ये क्या बात कर रहे हो, 100 मार्क्स तो हम कर नहीं पाते सर, बनता ही नहीं है। नहीं बेटा, 100 मार्क्स का करना बहुत ज़रूरी है। मेरी रियल लाइफ स्टोरी बताऊं, मेरा ऑडिट का पेपर ना एकदम कुछ भी नहीं बन रहा था मुझे, कुछ भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं बन रहा था। मतलब मैं पेपर में बैठा ब्लैंक हो गया एकदम। मैं बोला यार अब क्या करूँ, मैं तो फंस गया। तो ना वहाँ बैठे बैठे मेरा फ्रेंड बैठा था बाजू में, आशुतोष। उसको मैंने बोला यार भाई मैं तो गया, मैं तो गया यार, पेपर नहीं बन रहा मुझे। तो आशु ने बोला कि भाई टेंशन मत ले, कोई दिक्कत नहीं है, बन जाएगा, तू लिख बस। उसको मैंने बोला मैं पैनिक नहीं कर रहा हूँ, चिंता मत कर। मैं उतना प्रिपेयर्ड था माइंड से, मुझे पता था पैनिक नहीं करना है, पैनिक करने से कुछ नहीं होगा। मैंने उसको बोला भाई मैं गया, पर अभी परफॉर्म अच्छे से करूंगा, ये तीन घंटा मैं बेस्ट परफॉर्म करूंगा मेरा, ये बोल दिया था मैंने उसको। एंड मैंने तभी डिसाइड कर लिया उसी मोमेंट पे कि भाई आज पेपर से बाहर निकल के रोने वाले हैं अपन, वो मुझे पता था, मतलब वो मैं इतना क्लियर था कि रोना तो पक्का है आज, पर उससे मैं ये तीन घंटे खराब नहीं करूंगा, ये जो तीन घंटे मेरे हाथ में है ना, इसमें मैं अपना बेस्ट परफॉर्म करूंगा, ये मैंने सोच लिया था। और मेरे को जीरो मार्क्स का बना था पेपर, कुछ भी नहीं बन रहा था, कुछ भी नहीं बन रहा था। मैंने क्या किया पता है, मैंने जो मुझे बेस्ट आता है, जितना मुझे नॉलेज था आज तक ऑडिट जितना मैंने पढ़ा था सब अप्लाई कर दिया, सारा कुछ लिख दिया। बहुत टाइम लगा है आंसर्स लिखने में, एंड प्रेजेंटेशन बहुत अच्छे से किया। मैंने हंड्रेड मार्क्स का कंप्लीट किया, बट मैंने बहुत ही प्यार प्यार से प्रेजेंटेशन करके आया। जैसे अपन करते हैं ना वो इशू इन्वॉल्व, फिर लॉ इन्वॉल्व, फिर कंक्लूजन, ऐसे करके करके मैंने बहुत सारे आंसर्स लिखे उसके, ठीक है। जहां जहां केस लॉस पूछा वहां वहां मैंने वैसे आंसर किए और ट्राई किया कि पैराग्राफ में आंसर करूं, पॉइंट वाइज आंसर करूं, ताकि एग्जामिनर को कोई चीज़ गलत भी ना बोल पाए, सही भी ना बोल पाए, तो मैं आधे मार्क्स मिल जाए। तो ऐसे मैं सॉल्व करके आया। मई नाइनटीन मेरा ऑडिट पेपर था, उस अटेम्प्ट में को फोर्टी फाइव मार्क्स मिले और मैं क्लियर हो गया सी ए फाइनल ग्रुप वन मेरा, ठीक है। उस अटेम्प्ट में मई नाइनटीन ऑडिट पेपर में बहुत सारे बच्चे फेल हुए थे, बहुत सारे बच्चे, ठीक है। तो मैं कैसे पास हुआ, मैंने क्या किया, मैंने तीन घंटे हार नहीं मानी, मैंने तीन घंटे अपना बेस्ट परफॉर्म किया, जो मुझे आता है बेस्ट दिया अपना। और ये चीज़ मैंने लास्ट ईयर भी बोली थी, ईयर नहीं लास्ट अटेम्प्ट में बोली थी, तो लास्ट अटेम्प्ट में बहुत सारे बच्चे ने ये अप्लाई किया एंड पास हो गए बच्चे, ठीक है। तो आप भी ध्यान रखो, नहीं बन रहा है टेंशन नहीं लेना, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स तक किसी भी हालत में करके आना सॉल्व, वो बहुत इंपॉर्टेंट है यार, ठीक है, समझ गया। तो ये कुछ बातें हैं, ये अच्छे से करना। एमसीक्यूज आपको कंसेप्ट में ही बन जाएंगे, अलग से टाइम वेस्ट मत करना। मैंने बहुत टाइम वेस्ट किया था अपने पेपर के टाइम, तो वो मत करना। अच्छे से पढ़ाई करो, पूरा हंड्रेड परसेंट कवरेज रखो। कुछ कुछ चैप्टर से क्वेश्चन देखना जरूरी है, क्वेश्चंस देख लेना। आपने अगर मार्क किए हुए क्वेश्चंस, वो मार्क क्वेश्चन ही देखना, ठीक है। बाकी कंसेप्ट रिवाइज करना। और देखे जैसे जहाँ पे सर वीडियोस कैसे करें, ऑडिट के लिए वीडियोस रेफर करें या ना करें, तो बेटा कुछ चैप्टर जो है आपको ऐसा लगता है कि वीडियो से जल्दी हो जाएंगे तो वीडियोस कर लो। कुछ चैप्टर्स आपको लगता है कि भाई मैं खुद पहले कर लूंगा तो खुद कर लो, ठीक है, वो फॉलो कर लो। और ऑडिट अच्छे से करो, ऑडिट में पास होना ही है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऑडिट में फोर्टी से कम लाते हैं, ऐसा होता है। अपने को लाना है फोर्टी प्लस, मतलब लाना तो सिक्सटी प्लस है, पर पास तो पक्का होना ही है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। उसके लिए हंड्रेड मार्क्स सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। चलो, all the best, thank you so much for staying in the video till this long. And अच्छे से पढ़ो, कुछ भी लगता है कमेंट करके पूछो, सर क्या हुआ, क्या डर लग रहा है, कैसे लग रहा है, कमेंट करो, बताओ मुझे। और चैनल पे नए हो लाइक कर देना, कमेंट करके बताना कुछ लगा तो, और सब्सक्राइब कर लेना। और पेपर के बाद अगर इस बात से कुछ हेल्प हुई होगी तो आके बताना, ठीक है। Thank you so much, मिलते हैं, बाय बाय।